हेलो my friends, आप सभी का मेरे YouTube channel sumansdeliciouskitchen में स्वागत है। लड्डू तो सबको पसंद होते हैं, मगर bundike laddu की बात ही कुछ और होती है। तो आज मैं आपके लिए bundike laddu बनाने की recipe लेकर आई हूँ। तो चलिए bundike laddu बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर दो कटोरी बेसन ले लिया है। ये मैंने मोटा बेसन लिया है क्योंकि मोटे बेसन से बहुत अच्छे लड्डू बनकर तैयार होंगे। अब इसमें हम धीरे-धीरे पानी डालकर इसका एक बैटर बनाएंगे। हमें पानी को धीरे-धीरे ही डालना होगा। अगर हमने सारा पानी एक साथ डाल दिया तो इसमें लंग्स पड़ जाएंगी, गुठलियाँ पड़ जाएंगी, जिसकी वजह से हमारा बैटर ख़राब हो जाएगा। तो आपको पानी धीरे-धीरे ही डालना होगा और इसका एक बहुत अच्छा पेस्ट बनाना होगा। और हमें इसे लगातार चलाते रहना होगा पानी डालने के साथ-साथ, जिससे हमारा पेस्ट बहुत अच्छा और स्मूथ बने। इसका बैटर देखिए, ये अभी मुझे थोड़ा थिक लग रहा है इसमें, तो थोड़ा मैं पानी और ऐड कर देती हूँ जिससे हमारा बैटर बिल्कुल स्मूथ बने। इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी मुझे थिक लग रही थी तो मैंने और पानी ऐड किया है। अब इसे चला के देखते हैं। देखिए, ये कंसिस्टेंसी बहुत अच्छी है और हमें यही चाहिए। अब इसमें हम food कलर डालेंगे। मैंने यहाँ पर येलो food कलर लिया है। अगर आपको ऑरेंज कलर के लड्डू पसंद हो तो आप ऑरेंज food कलर भी डाल सकते हैं। अब हमारा बैटर रेडी है। तो अब हम इसका एक बेस तैयार कर लेते हैं। हमें एक बड़ा सा डब्बा लेकर उसके ऊपर दो से तीन कपड़ों को तह लगाकर रख देना है, जिससे हमारी झरनी, जिससे हम बूंदी बनाएंगे, उस झरनी को हम इसके ऊपर कढ़ाई के ऊपर रख के इसके सहारे हम उसे दो तीन बार झटकेंगे, जिससे हमारी बहुत अच्छी बूंदी निकलकर तैयार होगी। देखिए, यहाँ पर हमने कढ़ाई में घी गर्म होने के लिए रख दिया है। अब मैं इसका आपको यूज़ करना बताती हूँ। ये हमारी बूंदी बनाने की झरनी है, जिसका हम यूज़ करके अभी दिखाते हैं आपको। यहाँ पर हमने तेल घी गर्म करने के लिए रख दिया है। अब हमने थोड़ा सा बैटर डाला है। अब हमारा घी परफेक्ट गर्म हो गया है। अब देखिए, हमने बूंदी की झरनी ली है।
अब हम इसे इसी बेस पर स्टैंड कर रहे हैं और यहाँ पर थोड़ा सा बैटर मैंने डाल दिया है और इसे इस तरीके से इसी डब्बे के ऊपर झटकते रहना है और हमारी बूंदी बनकर नीचे निकल गई है। बूंदी को तलने में हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। जैसे ही हमने बूंदी बनाकर कढ़ाई में डाली, तभी बस दो से तीन बार इसे थोड़ा सा हिलाना है और फिर बूंदी को निकाल लेना है, क्योंकि बूंदी बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अगर आपने ज़्यादा देर तक बूंदी को घी में रखा तो बूंदी जल सकती है। अब हम इसे एक बड़ी सी छलनी में निकाल लेंगे, जिससे हमारा एक्स्ट्रा घी उसका निकल जाए। इसी तरीके से अब हम सारी बूंदी बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए, जैसे ही हमारी बूंदी बनकर कढ़ाई में गई है, तभी बहुत सारे बबल्स आने शुरू हो गए हैं और एकदम से कम भी हो गए हैं। बस तभी हमें इसे थोड़ा सा हिलाना होगा और हमारी बूंदी सिक कर तैयार हो जाएगी और फिर इसे निकाल लेना होगा। इसी तरीके से हम सारी बूंदी बनाकर तैयार कर लेंगे और हमारे लड्डू बहुत ही ज़्यादा अच्छे बनकर तैयार होंगे। अब हम इसे निकाल लेते हैं। देखिए, हमने सारी बूंदी बनाकर तैयार कर ली है। बिल्कुल परफेक्ट हमारी बूंदी बनी है। अब हम एक कढ़ाई में डेढ़ कटोरी चीनी लेंगे और इसमें हम दो कटोरी पानी डालेंगे और उसके बाद हम इसे अच्छे से उबाल कर गर्म करेंगे, जिससे हमारी चीनी पिघल जाएगी पानी के अंदर। और इसे बहुत अच्छे से हमें गर्म करना होगा, इसकी अच्छी चाशनी बनानी होगी। इसमें दो तीन उबाल देने होंगे। देखिए, अब हमारे चाशनी में उबाल आ गया है। अब हम इसमें फ्लेवर के लिए हरी इलायची के बीज निकाल कर डाल देंगे। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और अब इसमें हम food कलर ऐड कर देते हैं, जिससे हमारे लड्डुओं का कलर और भी ज़्यादा निखर कर दिखेगा।
अब इसमें एक से दो बार फिर से उबाल देना है। और अब हम इसमें अपनी बूंदी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हमें इस चाशनी के पानी को बहुत ज़्यादा गर्म करके इसे जलाना होगा, जिससे जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। 10 से 15 मिनट में ये सारा एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा हमारा। हमें इसे लगातार चलाते रहना होगा, नहीं तो हमारा मिश्रण जल सकता है। अब देखिए हमारा लड्डू का मिश्रण काफ़ी थिक हो गया है। अब हम गैस बंद करके इसे 10 मिनट के लिए ढककर रख देंगे। 10 मिनट हो चुके हैं। अब हमारे लड्डू का मिश्रण बहुत ही अच्छा मीठा हो गया है। अब हम लड्डू बनाना शुरू करते हैं। लड्डू बनाने के लिए अभी हमें सबसे पहले इसमें एक चम्मच लिक्विड ग्लूकोज़ डालना होगा और इसे डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लिक्विड ग्लूकोज़ डालने से हमारे लड्डुओं की शेप बिखरेगी नहीं, वो एक साथ बंधे रहेंगे। इसे अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लिक्विड ग्लूकोज से हमारे लड्डुओं में एक शाइन भी आएगी। अब आप इसे हाथ से छूकर चेक कर लीजिए कि हमारा मिश्रण थोड़ा ठंडा हुआ है, तो हम इसके लड्डू बनाना शुरू करते हैं, क्योंकि ज़्यादा गर्म मिश्रण से तो हमारे हाथ जल सकते हैं। तो अब इस तरीके से हम दोनों हाथों में लेकर लड्डू बनाना शुरू करते हैं। बस दो से तीन बार इन्हें हाथों में लेकर दबाने की कोशिश करनी है और बस हमारा लड्डू तैयार। देखिए इस तरीके से हमने सारे लड्डू बनाकर रख लिए हैं। अब हम इन्हें ड्राई फ्रूट लगाकर सजाते हैं। मैंने यहाँ पर बादाम लेकर इन्हें सजाया है। आप चाहें तो कटे हुए काजू या फिर पिस्ते को भी लगाकर इन्हें सजा सकते हैं।
देखिए कितने सॉफ्ट और कितने शाइनी लड्डू बनकर तैयार हुए हैं और ये खाने में भी बहुत टेस्टी हैं। इसी तरीके से आप भी इन लड्डुओं को बना सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच जाएं। फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ। Thanks for watching.